आपका हमारे चैनल में स्वागत है दोस्तों हिंदो दर्म में पूजा और आर्थी का मैतपुवस्तान है लेकिन दीपक का अचानक बुज्जाना अशुप समझा जाता है जो के विविन कारणों से हो सकता है दार्मिक दिश्टिकों से दीपक का अचानक बुज्जाना अप्शकुन माना जाता है और यह गर में तकरात्मक उज्जा का प्रतीक माना जाता है यह लोगों को डराता है कि कुछ बुरा हो सकता है यह किसी अशुवगाटना का संकेत हो सकता है दीपक बुझ जाने से देवी देवता नाराज हो सकते हैं और पूझा का फूरा फ़ल नहीं मिल सकता इसके अलावा यह भी माना जाता है कि दीपक का पूझना इस बात की और इंगित कर सकता है कि पूझा करने वाला व्यक्ति सचे मन से बगवान की पूझा नहीं कर रहा और उसकी मनों का मना पूरी नहीं हो सकती दीपक जलाने का प्राचीन और मान्यातों से संबंदेत मैदो है जो हिंडो दर्म में गहरी, धार्मिक और सांस्क्रितिक मान्यातों का हिस्सा है दीपक की जोती को अध्यात्मिक प्रतीक मनना जाता है इसके जलाने से अध्यात्मिक सुख और शांती प्राची होती है दीपक का इस्तेमाल पूझा, हवन, बाठ और अन्यदार्मिक कारेकरवों में किया जाता है इसके चलने से घर में माजूद नेगेटिव उर्जाए दूर होती हैं ये घर में शान्ती, सुख और सम्रीदी लाता है दीपक में परियापत मातरा में तेल या घी रखना जरूरी है ताकि दीपक बिना बुझे जोतर में रहे दीपक की बाती को अच्छे से मनाए, पूजा के समय पंखा बंद कर दें, क्योंकि हवा की गती से दीपक के जनने पर प्रभाव पर सकता है दीपक के आसमस कोई आड़ बनाने से उचित हवाव का प्रभाव रुका जा सकता है, जिससे दीपक जनने के दोरान ना बुझे आशा करते हैं दी गई जानकरी आपको उप्योगी एवं महतपून लगी होगी वीडियो में अंतक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एवं शेर कर दीजेगा एवं चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा चल मिलते हैं एक नए एवं रुचक वीडियो के साथ दन्यवाद